फिल्म के अंदर एक सीन इस लोकेशन से लिया गया है उसे स्क्रीन सोट में जो है आप लोगों को ये घंटी नजर आ रहा होगा और इसी अस्थान पर बैट कर अनिल कपूर और रंभा की शादी की जाती है दोस्तो 1998 इस भी में एक फिल्म आई थी उस फिल्म का नाम था घर वाली बाहर वाली इंदी सिनेमा के इतिहास में यह एक काफी सफल फिल्म रही थी इस फिल्म के मुखी किरदार में नजर आये थे अनिल कपूर, रवीना टंडन, रंभा और कादर खन इस फिल्म को नेपाल की राधानी काफमांडू के अंदर कुछ खुबसूरत लोकेशन्स पे फिल्म आये गए थे उन सभी सुटिंग लोकेशन को आज हम लोग घूमने वाले हैं तो कैसे हो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों स्वागत है आप सभी का आज की इस नई वीडियो में और दोस्तो आज हम लोग पहुचे हैं काटमांडू में मौजूद संभूनाथ टेम्पल तो दोस्तों देख रहे हैं यह सीडियां कितनी ज्यादा उंची है नीचे में रोड से टेम्पल के अंदर तक जाने के लिए तोटल 365 सीडियां चर्मी होती है और काफी कटी है बट ज्यादा टाइम नहीं लगा हम लोगों को नीचे से उपर तक आने में एराउंड 15 मिनट 15 मिनट के ट्रैकिंग में हम लोग बस पहुच जाएंगे उपर और यहां पर जो है आप देखिए पेड़ पर दो मंकी बैटे हुए मंदरों की संख्यां जो है यहां पर काफी ज्यादा है इस वज़ए से इस टेम्पल को मंकी टेम्पल के नाम से भी लोग जानते हैं काफी फेमस है दोस्तों इस फ्लम के कहानी के अंदर अनिल कपुर जो होते हैं वो बिजनेस के सिल्सिले में नेपाल आते हैं और नेपाल में उनके साथ एक हो जाता है जिस वज़े से उनको एक नेपाली लड़की मनीशा के साथ साधी करनी परती है वो साधी वाला जो सीन है इसी टेमपल के अंदर जो है फिल्म आया गया था तो देखी हम लोग तगरीवन आधा से ज्यादा सीड़ियां चड़ चुके हैं और यहां से देख सकते हैं आप लोग की हम लोग कितना मतलब की है और यहां से जो है काठमांडू का पूरा शहर आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा तुरा साथ जूम करके दिखाना जूम करोगे तब घर सब दिखेगा क्या क्या गजब का वीवा आ रहा है जो अनिल कपूर का जो फ्रेंड होत जो है एक सीन इस लोगेशन से मतलब की दिखाया गया है जब वो मनिशा को लेकर आगे की तरफ जाता है और एक सीन में आप लोग को बुद्धा स्थूपा का ये सीन दिखाई पर जता होगा तो जैसे कि आप लोग जो है स्प्रेंग शूम्याच करके देख सकते हैं यहां स जो है सीन दिखाया गया है दोस्तों टेंपल में जो एंटर करने के बाद सबसे पहले हम लोगों को एक काफी बड़ा सा स्थूपा देखने को मिलता है जो की लौड बुद्धा को समर्पीत है और चलिए फिर अंदर चलते हैं और सारा कुछ हम लोग देखते हैं टेंपल के सबसे बड़ा स्थूपा यही है और इसके पश्चात आप लोगों को मंदिर के अंदर यह देखिए सामने इस तरह के छोटे-छोटे स्थूपा जो है काफी सारे देखने को मिलेंगे दोस्तों टेंपल के अंदर आने के बाद आपको भारी मात्रा में यहां पर जो है विद देशों से नेपाल घुमने के लिए आते हैं और अब हम लोग देखते हैं इस फिल्म का एक दूसरा लोकेशन इस फिल्म के अंदर जब अनिलकपूर की शादी रंभा के साथ होती है उस वाले सीन को इस लोकेशन के फिल्म आया गया है जैसे कि आप लोग इसे स्क्रीन में जो है आप लोगों को ये घंटी नजर आ रहा होगा और इसी अस्थान पर बैट कर अनिलकपूर और रंभा की शादी की जाती है कर साथिया कि जो में पर है दो स्धों के अंदर एक सीन इस लोकेशन से लिया गया है जब अनिलकपूर का जो फ्रेंड होता है वह उसकी शादी रंभा के साथ करवा देता है और में जब अनिलकपूर को पता चलता है कि उसकी शादी हो गई एक नेपली लर्खी से वह वाले सीन को इस लोकेशन से लिया गया है प्रूक्हिए इस लोकेशन से जो है यह संभूनात स्थुपा का यह वाला सीन दिखाई पड़ता है जहां पर आप इन स्थुपा में यह दो चलेंगे प्धूटा सा नीचे दोस्तों यहां आने के लिए आप सीरियों से चुर्ट की आ और अगर है। आप वैक से या फिर टेक्सी वगड़ा से आना चाहते हैं तो उससे अने के लिए आप को अरी ए यहieran करने देखने को मिलेंगे जो यहां पे घूमने के लिए आते हैं और यहां से यह जो सीरिया है यह नीचे के तरब से जाती है और यहां से मतलब की विकल से लोग आते हैं तो चलिए चलते हम लोग और आगे भी कापी कुछ है देखने के लिए और कापी सारे लोकेसों को दिखाया काटमांडू शहर के पस्चिम में एक पाहरी के ऊपर यह अस्तूपा इस्तित है जो हजारों साल प्राचीन है बहुत धर्म के अनुयायों के लिए यह अस्तान काफी पवित्र है क्योंकि भगवान बुद्ध ने खुद ही इस अस्तान पर काफी समय बिताया था लेकिन इस अस्तूपा का पुनर निर्मान छटी सताबदी में राजा विरिश देव ने कड़वाया था कर दो से तलके हम लोग नीचे आए और यहां पर आप देख सकते हैं कि काफी सारी गारियां जो है वो लगी हुई है अगर आप वी तल से आना चाहते तो उससे भी यहां तक आ सकते हैं और यहां पर एक चोटा सा आला टैप का बना हुआ है जिसमें लॉज दुसा का ट्रियां को उस बॉस्पमे इसे नाड़ना करड़ा है वरीयास कर रहे हैं यह कोई राज है तो चलिए हम लोग भी उसे शड़ते हैं और देखते थे हमारा क्वाह राभ गार ना आख़ा है और इसके लिए हम लोग दो से अरगप का फॉन्स ब्रुण में लेकित हैं लेकश चाहर चाहर आठ दस बाराइं ट्वेंटी रुपीज के हम लोगों को बाराइं को इन लें लिए फिर हम लोग स्ट्राइकर तो अब दो इस वोप्स में हमारा को इन जाता है या दो है सब्सक्ति करना है आराउंड पांच मीटर चाहिए और क्याते है कि जिनका कोईनी सब्सक्राइकर वोग भी खीर है वीज़ें मेरे समीजर मेल लगए किमें निखीया तो इस व्यूंस हो गया है पर द्र स्कैट में में हो गया है ए्ट जीमा फलाए लाट मेया किस्थ पहला है एक मुछ़ एक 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 लेक नाच- Тरहगा वीमा तो लो तीन कोईन तुम भी ट्राइ करो और देखते हैं तुम्हारा लक कैसा है तुम अपना अल्गे ब्लॉग बना रहा है नोट लखी ये भी चले गया जाके निकल गया तो भाई ये एक लॉट बुद्दा का श्ट्याचू यहाँ पर बना हुआ है और यहाँ पर जो है लोग कोईन वगेरा उसमें डालते हैं और यहाँ सामने एक वाटरफॉल जो की है बना हुआ और काफी खूल सुरत लग रहा है और उपर देख सकते हो काफी सारी मंकीज आप लोगों को देखने को मिलेंगे इस प्लेस को मौंकी टेंपल के नाम से भी जाना जाता है तो दोस्तो आज हम लोग घूमें काथमांडू में मौजूद स्वैंभूनाट टेंपल जिस लोकेशन पे नबबेक के दसक के सूपर हिट फिल्म घर वाली और बाहर वाली को फिल्माया गया था तो यह वीडियो आप लोगों कैसा लगा आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इस फिल्म के अंदर जो एक नेपाली कल्चर दिखाया गया है कि अगर पती अपने पत्नी को शादी के पस्चा छोड़ देता है तो उस लरकी का सिड मुंदवा कर उसे अंडे और टमाटर फेक के मारे जाते हैं और उसे भटकने के लिए ऐसे ही छोड़ दिया जाता है तो क्या वाके में ये कल्चर सही है या फिर नहीं अगर आप मेंसे कोई भी नेपाली दर्सक इस वीडियो को देख रहे हैं तो उसके बारे में कमेंट करके जरूर बताएं आशा करता ह कि यह वीडियो आप सभी लोगों को पसंद आया होगा पसंद आया तो इसे लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा इसी तरह की वीडियो के साथ मैं आप लोगों को बहुत जंद मिलूगा तब तक के लिए जैहिन बंदे मात्रम